Hi guys, welcome to Right Academy classes. आज से हम लोग एक न्यू टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं, कृषि एवं प्रौद्योगिकी, AGRICULTURE AND TECHNOLOGY, जो आपके संघ एवं राज्य सिविल सेवा हेतु बहुत ही इंपॉर्टेंट है। It means UPSC and every state PS, every state PSC. Okay, तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन। भारत में सर्वाधिक सिंचित क्षेत्रफल वाला राज्य है? A Madhya Pradesh, B Uttar Pradesh, C Rajasthan and D Andhra Pradesh. तो कौन सा है? B Uttar Pradesh. Question number two, Bharat में कृषि को समझा जाता है? ए जीविकोपार्जन का साधन, बी एक व्यवसाय, सी एक व्यापार एंड डी एक उद्योग। ओके, तो इसका करेक्ट आंसर कौन सा है? ए जीविकोपार्जन का साधन। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रायद्वीपीय भारत, प्रायद्वीपीय अर्थात पेनिनसुलर भारत में सिंचाई का प्रमुख साधन है? ए नहर, बी कुआं, सी तालाब एंड डी अन्न। तो इसका करेक्ट आंसर कौन सा? सी तालाब। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय निर्यात की परंपरागत वस्तु है? ए दालें, बी जूट उत्पादन, सी चीनी एंड डी उपरोक्त सभी। तो करेक्ट आंसर कौन सा है? डी उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव, आर्थिक नियोजन के युग के आरंभ से भारत की सकल राष्ट्रीय आय में कृषि क्षेत्र का हिस्सा ए ऑप्शन निरंतर कम होता रहा है, बी निरंतर बढ़ता रहा है, सी पहले बढ़कर फिर कम हुआ है, डी पहले कम होकर फिर बढ़ा है। ओके, तो करेक्ट आंसर कौन सा है? ए निरंतर कम होता रहा है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, मैदानी क्षेत्र में पारिस्थितिकी संतुलन को कायम रखने हेतु वन आवरण का न्यूनतम प्रतिशत है? ए पचास, बी चालीस, सी तैंतीस एंड डी पचास। ओके, तो करेक्ट आंसर क्या है? सी तैंतीस परसेंट। क्वेश्चन नंबर सेवन, किस पंचवर्षीय योजना में कृषि क्षेत्र का विकास लक्ष्य से अधिक हुआ था? ए आठवीं, बी पांचवीं, सी छठवीं एंड डी पहली। तो करेक्ट आंसर कौन सा है? डी पहली पंचवर्षीय योजना। ओके, क्वेश्चन नंबर एट, किस उर्वरक के उपभोग हेतु भारत पूरी तरह से आयात पर निर्भर है? A nitrogen, B phosphorus, C potash and D द्वितीयक पोषक। करेक्ट आंसर कौन सा है? पोटास। क्वेश्चन नंबर नाइन, ऊसर मृदा सुधारक के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? क्विक लाइम, बी बूझा चूना, C gypsum and D vermi compost. किसका किया जाता है? सी ऑप्शन जिप्सम का। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, नवीनतम रिलीज सी एस आर फोर्टी थ्री किसकी किस्म है? ए गुलाब, बी गेहूं, सी चावल एंड डी आम। किसकी है? चावल की। क्वेश्चन नंबर इलेवन, किस पंचवर्षीय योजना में कृषि ने ऋणात्मक विकास प्रदर्शित किया? ए तीसरे में, बी पांचवें में, सी सातवें में एंड डी नवें में। ओके, तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? ए तीसरी पंचवर्षीय योजना में।
ओके, भारतीय कृषि में निम्न उत्पादकता का कारण है। ए आवश्यकता से अधिक लोगों कृषि कार्यों में लगा रहना, बी जोत का आकार छोटा, सी उत्पादन की पिछड़ी तकनीक एंड डी उपरोक्त सभी। ओके, तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन, भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि का महत्व उसके निम्नांकित में से किस योगदान से जाना जाता है? ए ऑप्शन राष्ट्रीय आय तथा रोजगार, बी औद्योगिक विकास तथा अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, सी खाद्यान्न आपूर्ति एंड डी उपरोक्त सभी। ओके, तो करेक्ट आंसर क्या है? डी उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, आईसीएआर नई दिल्ली द्वारा राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट अर्थात सूचना का अधिकार कब लागू किया गया? ओके, 2005, 2006, 2007 एंड 2008। तो कब किया गया था? 2005 में। वैसे भी राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट कब का है? 2005 का। उसी समय आईसीआर ने भी लागू किया था इसे। Question number 15, NAIP, it means national agriculture innovation project ICAR द्वारा किस वर्ष शुरू किया गया? ए 2006, बी 2005, सी 2007 एंड डी 2004। तो कब किया गया था? 2006 में। क्वेश्चन नंबर 16, देश में वर्तमान एज 2020, इट मीन्स करंट का क्वेश्चन है, में आईसीआर नई दिल्ली के अंतर्गत कितने कृषि विज्ञान केंद्र के वी के एस कार्यरत हैं? ओके, 642, बी 716, सी 541, डी 425। तो अभी वर्तमान में कितने हैं 2020 के अनुसार? अभी डेटा रिसेंटली 716। Okay, question number 17, Amrapali X Vanraj किस्मों के क्रॉस से आम की कौन सी संकर प्रजाति विकसित की गई है? A Sankar H thirty nine, B Ratna, C Anmol and D Mallika. तो कौन सी की गई है? अनमोल प्रजाति। ये मैंगो की एक प्रजाति अनमोल, जो एक संकर यानी हाइब्रिड, ओके, हाइब्रिड किस्म है अनमोल। क्वेश्चन नंबर 18, राष्ट्रीय हॉर्टिकल्चर मिशन किस पंचवर्षीय योजना में आरंभ किया गया था? ए ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में, बी दसवीं पंचवर्षीय योजना में, सी नवीं पंचवर्षीय योजना में एंड डी उपयुक्त में से कोई नहीं। तो किसके तहत किया गया था? दसवीं पंचवर्षीय योजना में। क्वेश्चन नंबर 19, भूमिगत जल को दूषित करने वाले अजैविक प्रदूषक हैं। ए जीवाणु, बी शैवाल, सी आर्सेनिक, डी वायरस। तो कौन सा है? आर्सेनिक। क्वेश्चन नंबर 20, बोरलाग पुरस्कार निम्न से किस एक वैज्ञानिक क्षेत्र में दिया जाता है? ए ऑप्शन औषधि, बी अंतरिक्ष अनुसंधान, सी परमाणु भौतिक एंड डी कृषि विज्ञान। तो किस क्षेत्र में दिया जाता है? कृषि विज्ञान के क्षेत्र में।
लास्ट एंड फाइनल क्वेश्चन, भारतीय कृषि का इतिहास, in history of Indian agriculture किसने लिखा है? M S Swaminathan, B S Ayyappan, C K B Thomas and D M S Randhawa. Okay, तो इसमें गलती मत कीजिएगा, ये बुक है लिखी है एम एस रंधावा ने। ओके ओके गाइस, तो हम लोगों ने आज जो कृषि एवं प्रौद्योगिकी का फर्स्ट पार्ट किया है, इसके नेक्स्ट विशेषांक में हम लोग करेंगे फल फसलोत्पादन। ओके, उसके आ, मैं पार्ट वाइज क्वेश्चन में बनाऊंगा। फसल उत्पादन जो कि क्रॉप प्रोडक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उसमें सभी प्रकार की कृषि क्वेश्चन हम लोग करेंगे, जो बहुत ही आपके रेयरेस्ट क्वेश्चन का इसमें कॉम्बिनेशन होता है, जो आपको बहुत ही यानी एग्जाम के लिए टफ होते हैं। खासतौर पे मोस्टली स्टूडेंट इस पोर्शन को छोड़ देते हैं, जो कि आप सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। मैं इसमें जो बेस बना के चल रहा हूँ काफ़ी बुकों का है। एक तो परीक्षा वाणी जो आती है आपको, आप लोग जो लोग तैयारी कर रहे हैं परीक्षा वाणी समझ जानते हैं। ओके, साथ ही घटना चक्र और बाकी जो भी और करंट के क्वेश्चन होते हैं, कुछ वेबसाइट हैं, उनके ज़रिए मैं क्वेश्चन का कॉम्बिनेशन करके आपको उपलब्ध करवाता हूँ। होप आपको बहुत पसंद आ रहे होंगे। ठीक है, प्लीज़ आप लोग, यदि आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। आपको चैनल के नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करें। साथ ही साइड में बेल आइकन होगा, उसे ही प्रेस कर लें, ताकि जब मैं आपको वीडियो अपलोड करूँगा तो नेक्स्ट वीडियो आपको नोटिफिकेशन के थ्रू प्राप्त होते रहेंगे। साथ ही इस तरह के और अन्य विषय के वीडियो देखने के लिए, जैसे अभी पॉलिटी के रैशनैलिटी में अपलोड कर रहा हूँ, साथ ही अभी एमपी की सीरीज स्टार्ट हुई है, तो उन्हें देखने के लिए आप प्लेलिस्ट में जाइए और साथ ही अलग-अलग प्लेलिस्ट में कैटेगरी वाइज क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। Okay, thank you.